Hello friends, स्वागत है आपका Vedang Classes के यूट्यूब चैनल पर। मनोविज्ञान के 30 प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण हम हल करने वाले हैं। नए पेटर्न पर आधारित हमने यह तैयार किए हैं। यदि आप 20 प्रश्न भी कर देते हैं तो आपकी तैयारी बहुत बेहतर है। आप हमारे तीनों सोशल मीडिया हैंडल है, यूट्यूब चैनल, टेलीग्राम ग्रुप और फेसबुक पेज, कहीं भी आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं, जहां से आपको अपडेट्स रेगुलर मिलती रहती है। पहला प्रश्न है, उसे शुरू करते हैं और देखिए आप खुद इसे करके देखिएगा। यदि आपका उत्तर सही होता है तो आप स्वयं मूल्यांकन आपको करना है कि 30 में से आपके प्रश्न कितने हल होते हैं। आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। एक बार यह सुनिश्चित होने के बाद कि बालक में दृष्टिबाधिता है, उसका आगे का आकलन होना चाहिए। किस आधार पर? बुद्धि परीक्षण के आधार पर, प्राकार्यात्मक दृष्टि का परीक्षण करके, शैक्षिक आकलन करके या सामाजिक आकलन करके। तो जब भी दृष्टिबाधिता की बात होगी और बालक को जब आप आकलन करेंगे तो उसकी विजुअलाइजेशन की शक्ति कितनी है उस आधार पे आप उसे आकलन करेंगे, तो उसको हम कहते हैं प्राकार्यात्मक दृष्टि का परीक्षण। तो option B is the right answer. अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा शब्द दूरदर्शिता के लिए दिया जाता है? इंग्लिश में हम इसे कहते हैं हाइपरविजन, ऑप्टिक एट्रोफी, दूसरा ऑप्शन है एस्टिग्मेटिज्म, तीसरा ऑप्शन है हाइपरोपिया या चौथा ऑप्शन है रिफ्रैक्शन। तो देखिए दूरदर्शिता को अंग्रेजी में कहेंगे हाइपरविजन, तो इसका उत्तर है हाइपरोपिया, ठीक है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, व्यक्तिक विभिन्नताओं के आधार पर पार्कहर्स्ट ने बालकों के लिए कौन सी पद्धति दी? डाल्टन प्लान, विनेटिका प्लान, प्रोजेक्ट मेथड या प्ले मेथड। तो व्यक्तिक विभिन्नता के आधार पर यदि बात करेंगे पार्कहर्स्ट की, तो उन, उन्होंने दी थी डाल्टन प्लान दिया था, क्योंकि वो डाल्टन शहर के रहने वाले थे, इसलिए इसका नाम हो गया डाल्टन प्लान, ठीक है। अगला प्रश्न है, अगर एक शिक्षक अस्पष्ट सामग्री से छात्र का व्यक्तित्व मापन कर रहा है तो इस विधि को क्या कहेंगे आप? प्रक्षेपण विधि करना, व्यक्तित्व प्रश्नावली, स्थिति जनक परीक्षण या कोपिंग व्यवहार। उत्तर होगा इसका प्रक्षेपण विधि। अगला प्रश्न है, एमएमपीआई किसने बनाई? व्यक्तित्व परीक्षण में यह प्रयोग किया जाता है। मिनीसोटा बहुअंशी व्यक्तित्व प्रश्नावली है ये, एमएमपीआई मिनीसोटा मल्टीपल पर्सनैलिटी, इस तरह से। तो यह आइजेंक या मैरिनो, हाथावे व मैकिनले, मैकिनले व मॉडसले, वुडवर्थ या हाथावे। तो यह जो बनाई थी एमएमपीआई, मैकिनले और हाथावे दोनों के द्वारा तैयार की गई थी। तो option B is the right answer.
अगला प्रश्न है, शरीर की सुंदरता या पहनावा किस प्रकार के व्यक्तित्व को दर्शाता है? आंतरिक व्यक्तित्व को, सतही व्यक्तित्व को, बाहरी को या उपरोक्त सभी। तो जो शरीर की सुंदरता है, पहनावा है, हमारा ड्रेसअप है, वो दिखाता है सतही व्यक्तित्व को दिखाता है, ना कि बाहरी को। बाहरी व्यक्तित्व बिल्कुल नहीं है, ये याद रखना है। ये प्रश्न इस तरह से तैयार किया गया, आपको लगेगा बाहरी व्यक्तित्व, बिल्कुल नहीं। इसको हम कहते हैं सतही व्यक्तित्व। आंतरिक व्यक्तित्व बालक का अंतर का व्यक्तित्व, उसमें कैसी भावना है, वह अंतर्मुखी है बहिर्मुखी, लेकिन सतही व्यक्तित्व हमारा ड्रेसअप है, शरीर की सुंदरता है, ये सब सतही व्यक्तित्व होता है। तो option B is the right answer. अगला प्रश्न है, केटल के व्यक्तित्व का मापन परीक्षण क्या कहलाता है? तो केटल ने जो परीक्षण किया था उसमें 16 पर्सनैलिटी फैक्टर थे, तो 16 पीएफ उसे कहते हैं। याद रखना है, केटल का व्यक्तित्व मापन का परीक्षण है 16 पीएफ। अगला है, पीले पित्त वाले लोगों में व्यक्तित्व होता है, कौन सा व्यक्तित्व होता है? मेलनकोरिक, कोलरिक, सैंग्विन या फ्लैगमेटिक। ठीक है, देखिए जो कॉलरिक होता है उनमें, ये कॉलरिक नाम है पीले पित्त वाले, जो तुनक मिजाज या चिड़चिड़े जो होते हैं वो कॉलरिक होते हैं। ठीक है, पीले पित्त वाले कहते हैं। सैंग्विन कहते हैं हम जो बिल्कुल ही रक्त पित्त वाले होते हैं, प्रसन्नचित्त रहते हैं, सैंग्विन। ठीक है, फ्लैगमेटिक यह मिश्रित मान लीजिए आप, निष्क्रिय शांत श्लेष्मा अवस्था इस तरह। और मेलनकोरिक मतलब होते हैं काले पित्त वाले। ठीक है, तो ये चार इनकी श्रेणियां हैं। बाकी यहाँ पूछा गया है पीले पित्त वाले मतलब यहाँ कॉलरिक करेक्ट आंसर है, option B is the right answer. अगला प्रश्न है, ट्राईआर्किक सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया? ठीक है, तो यह स्टर्नबर्ग के द्वारा दिया गया था ट्राईआर्किक सिद्धांत। और ट्राई फैक्टर पूछ लिया जाए तो स्पीयरमैन, क्योंकि तीन फैक्टर किसने दिए थे? स्पीयरमैन ने दिए थे, जबकि ट्राईआर्किक सिद्धांत है स्टर्नबर्ग का दिया हुआ है। Option A is the right answer. अगला प्रश्न है, हेब के द्वारा या हेब के अनुसार बुद्धि कितने प्रकार की होती है? तो बुद्धि एक, दो या तीन प्रकार की या चार प्रकार की, तो उनके अनुसार में बुद्धि तीन प्रकार की होती है। आपको कई पुस्तकों में दो भी मिल सकता है, लेकिन आपको याद रखना है बुद्धि के तीन प्रकार बताए थे उन्होंने, क, ख और ग, ए बी सी, तीन प्रकार उन्होंने बताए थे। अगला प्रश्न है, बुद्धि ए से तात्पर्य है जीनोटाइप, फिनोटाइप, जिसे बुद्धि परीक्षण मापता है, या उपर्युक्त सभी। तो बुद्धि ए का मतलब होता है जीनोटाइप और बुद्धि बी को मतलब कहते हैं हम फिनोटाइप। ये बुद्धि ए बी का दोनों का अतिरिक्त नाम दिया हुआ है। ठीक है, जीनोटाइप और फिनोटाइप, ये वर्णन द्वारा दिया गया था। वर्णन, बुद्धि ए को क्या कहते हैं तो वो जीनोटाइप है, बुद्धि बी को क्या कहते हैं फिनोटाइप है। तो याद रखना है जीनोटाइप।
पॉलीग्राफ उपकरण का उपयोग किया जाता है। आपसे कितने प्रश्न हल हुए आप मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा। तो प्रश्न कहता है पॉलीग्राफ उपकरण का उपयोग किया जाता है बुद्धि की पहचान हेतु, अभिक्षमता की पहचान हेतु, अभिवृत्ति की पहचान हेतु या झूठ की पहचान हेतु। पॉलीग्राफ का आपको दूसरा नाम याद रखना है, तभी आप इसका उत्तर दे पाएंगे, जिसे लाई डिटेक्टर हम कहते हैं। तो किसके लिए प्रयोग करते हैं उसे? झूठ की पहचान हेतु। अगला प्रश्न है, मुक्त साहचर्य विधि में जिन शब्दों का या अपराध की घटना से संबंध होता है उसे हम क्या कहते हैं? तटस्थ शब्द, क्रांतिक शब्द, संबंधित शब्द या उपयोगी शब्द। जब भी मुक्त साहचर्य विधि में अपराध की घटना से संबंध जिन शब्दों का होता है उन्हें हम कहते हैं क्रांतिक शब्द। ठीक है, ये दो चीजें होती है, जिनका संबंध नहीं है उन्हें तटस्थ कहेंगे, कि जिनका कोई संबंध नहीं है अपराध की घटना से। जैसे बालक ने कोई अपराध किया, जैसे मान लीजिए बालक ने पेंसिल ही चुराई, अब हमें पेंसिल से, बस्ते से, विद्यालय से संबंधित कोई भी शब्द उसे नहीं देना है, उसको हम कहेंगे तटस्थ शब्द। और यदि उससे संबंधित हो, जैसे बस्ता, lunch box, tiffin, with school, friends, ठीक है, ड्रेस, तो ये क्रांतिक शब्द कहलाएंगे। याद रखना है, मुक्त साहचर्य विधि में जब भी अपराध की घटना से संबंध हो जिन शब्दों का, उन्हें क्रांतिक शब्द कहते हैं। अगला प्रश्न है, वह कौन सी मानसिक मंदता है जो अंतःस्रावी ग्रंथियों के काम नहीं करने पर होती है? मंगोलिज्म, क्रेटेनिज्म, हाइड्रोसिफेली या उपरोक्त सभी। तो वह होता है क्रेटेनिज्म। ठीक है, समायोजन की रचनात्मक विधि है चयनात्मक विस्मरण, प्रतिगमन, कोपिंग व्यवहार या आत्मीकरण। तो जब समायोजन किया जाए और उसमें चयनात्मक या रचनात्मक का मतलब होता है कि व्यक्ति उस परिस्थिति से लड़ता है, उससे भागता नहीं है, उसको हम कहते हैं कोपिंग व्यवहार। ठीक है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, फ्लाइट और फाइट निम्न में से किसे दर्शाता है? प्रतिभाशाली, मंदबुद्धि, कोपिंग व्यवहार, रक्षा तंत्र, रक्षा तंत्र, कोपिंग व्यवहार, इनमें से कोई नहीं। तो फ्लाइट का मतलब होता है रक्षा तंत्र, उड़ जाना, और फाइट का मतलब होता है लड़ना, उस स्थिति से उसे हम कहते हैं कोपिंग व्यवहार। तो सही जोड़ा है ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, एक खिलाड़ी पहली गेंद पर आउट हो गया, आउट होते ही उसने अपने बैट को ग्राउंड पर मारा, वह किस रक्षा तंत्र का प्रयोग कर रहा है? तो वह चार ऑप्शन देखिए, प्रतिस्थापन, कोपिंग व्यवहार, प्रक्षेपण या शमन। तो जब एक खिलाड़ी आउट हो गया है और अपने गुस्से को कहाँ निकाल रहा है, बैट की, बैट को जमीन पर दे करके मार रहा है, तो उसे कहते हैं हम प्रतिस्थापन। ठीक है, ऑप्शन ए।
अगला प्रश्न है, एनसीएफ 2005 के अनुसार शिक्षण इसीलिए किया जाता है सृजनात्मक एवं रचनात्मक शक्तियों का विकास करना, ज्ञान का निर्माण करने में सक्षम हो, नैतिक गुणों का विकास हो सके या उपर्युक्त सभी। तो इसका सही उत्तर क्या है? Option D is the right answer. अगला प्रश्न है, जब एक बावर्ची खाना पकाते समय खाने को चखता है और वह डैश के समान है, किसके समान है? सीखने के रूप में आकलन कर रहा है, या फिर आकलन और सीखना दोनों साथ-साथ चल रहा है, या फिर सीखने का आकलन किया जा रहा है, या ऑप्शन डी सीखने के लिए आकलन कर रहा है। तो आपको याद रखना है, जब भी कार्य के मध्य में, जैसे आप पढ़ा रहे हैं और पढ़ाते पढ़ाते ही जब आप कक्षा में आकलन करें तो उसे हम कहते हैं सीखने के लिए आकलन करना, फॉर लर्निंग कहलाता है ये, ठीक है, कार्य के मध्य में करना, ठीक है। और सीखने का आकलन जब होता है जब कार्य समाप्त हो जाए, तो सीखने का आकलन कार्य समाप्ति पर, सीखने के लिए आकलन मतलब कार्य के मध्य में, ठीक है। Option D is the right answer. अगला प्रश्न है, एक अच्छी परीक्षा में तीन गुण जरूर होते हैं, व्यापकता, मूल्यांकन, व्यवहारिकता, दूसरा ऑप्शन है वैधता, मूल्यांकन, व्यवहारिकता, तीसरा ऑप्शन है व्यापकता, मूल्यांकन, प्रयोगात्मकता, और चौथा ऑप्शन है वैधता, विश्वसनीयता और व्यवहारिकता। तो एक जो अच्छी परीक्षा होती है उसमें वैधता तो होती ही है, ठीक है, उसमें विश्वसनीयता भी होती है और उसमें व्यवहारिकता भी होती है। तो वैधता और विश्वसनीयता यहाँ कहीं भी दो जगह नहीं मिली हुई है, तो option D is the right answer. अगला प्रश्न है, क्रियात्मक अनुसंधान का महत्व है, पुस्तक के लेखक कौन है? Kurt Lewin, Collier, Stephen M Corey या मोनरो। आपको ध्यान होगा क्रियात्मक अनुसंधान को शिक्षा में स्थापित करने का या शिक्षा में प्रयोग करने का श्रेय जाता है स्टीफन एम कोरे को, इसीलिए इनकी पुस्तक है क्रियात्मक अनुसंधान का महत्व। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस धारा के अंतर्गत गैर शैक्षणिक कार्यों में शिक्षकों की नियुक्ति नहीं की जाएगी? धारा 28 में, धारा 27, धारा 29 या धारा 30 में। तो धारा 27 में लिखा हुआ है शिक्षकों की नियुक्ति तीन कार्यों के अलावा अतिरिक्त किसी भी कार्य में नहीं हो सकती। एक तो 10 वर्षीय जनगणना, दूसरा चुनाव में उनकी नियुक्ति करना, चुनाव में ड्यूटी देना, और तीसरा है आपदा प्रबंधन। शिक्षण कार्य तो उनका है ही, तो इनके अलावा कोई काम नहीं करेंगे वो, ऐसा धारा 27 में लिखा हुआ है आरटीई 2009 की धारा में। अगला प्रश्न, शिक्षक किस धारा के अंतर्गत प्राइवेट ट्यूशन नहीं पढ़ा सकता? धारा 23, धारा 25, धारा 17 या धारा 28। तो ठीक इसके बाद की धारा है 27 के बाद की धारा की धारा 28 में लिखा हुआ है कि शिक्षक कहीं भी ट्यूशन नहीं देगा, प्राइवेट ट्यूशन, ठीक है।
अगला प्रश्न है, जॉन डीवी के अनुसार शिक्षा के त्रिमुखी प्रक्रिया के अंतर्गत नहीं, नहीं शब्द पे गौर करना है, नहीं आता है शिक्षक, विद्यार्थी, समाज या पाठ्यक्रम। तो जॉन डीवी ने पाठ्यक्रम को इसके अंतर्गत सम्मिलित नहीं किया है, याद रखना है ऑप्शन डी। उन्होंने कहा समाज, विद्यार्थी और शिक्षक ये तीनों आवश्यक शिक्षा है उसकी त्रिमुखी प्रक्रिया के अंतर्गत। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस विद्वान ने शिक्षण प्रक्रिया का संकुचित दृष्टिकोण दिया है? संकुचित मतलब छोटा। जॉन डीवी ने, थॉर्नडाइक ने, बी एस ब्लूम ने या एन एन मुखर्जी ने। तो जो संकुचित दृष्टिकोण है वो दिया है बी एस ब्लूम ने, क्योंकि इन्होंने कहा था, एक ट्रायंगल जो बना हुआ है उसमें कहा यहाँ स्टूडेंट है, यहाँ टीचर है और यहाँ पाठ्यक्रम है, सिलेबस। तो इन्होंने कहा यह तीन आधार हैं, त्रिमुखी प्रक्रिया है शिक्षा की। तो यह एक संकुचित मानी जाती है, जबकि यहाँ पे सोसाइटी होता तो यह बहुमुखी या बहुत व्यापक, संकुचित ना होकर के व्यापक अवधारणा हो जाती। अगला प्रश्न है, तो इसका आंसर जो है करेक्ट आंसर है बी एस ब्लूम, ठीक है। अगला प्रश्न है, शिक्षण उपागम का सही क्रम क्या है? तो सबसे पहले आपको याद रखना है, सबसे पहले आता है विधि, तो विधि इसमें सबसे पहले आ चुका है। दूसरे नंबर पर आते हैं सूत्र और तीसरे पर आते हैं सिद्धांत, ठीक है। ये तीनों याद रखने हैं। विधि प्रयोग करने के बाद सूत्र प्रयोग किए जाते हैं और फिर सिद्धांत लागू होते हैं। तो option A is the right answer. अगला प्रश्न है, चिंतन का संबंध मानव के किस पक्ष से है? संज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक या उपरोक्त सभी। तो चिंतन मस्तिष्क की एक कार्यप्रणाली है, ज्ञान का एक संबंध है, तो ज्ञानात्मक संज्ञानात्मक पक्ष से संबंधित है। अगला प्रश्न है, चिंतन मानसिक प्रक्रिया का ज्ञानात्मक पक्ष है, यह परिभाषा किसने दी? गैरेट ने, रॉस ने, गिलमर ने या गिलफोर्ड ने? तो यह परिभाषा दी हुई है। रोस की बहुत महत्वपूर्ण परिभाषा है कि चिंतन मानसिक गत्यात्मक एक क्रिया है, मानसिक संगठन है। अगला प्रश्न है, सृजनात्मकता से संबंधित चिंतन कहलाता है अपसारी, स्वली, अभिसारी या इनमें से कोई नहीं। तो जो सृजनात्मक बालक होते हैं उनमें अपसारी चिंतन पाया जाता है, वो अमूर्त चिंतन भी कर लेते हैं। और अंतिम प्रश्न है इसका, निगमनात्मक चिंतन को अन्य किस नाम से जाना जाता है? उसे हम कहते हैं अभिसारी चिंतन, ऑप्शन डी। निगमनात्मक को अभिसारी कहेंगे और आगमनात्मक को हम अपसारी चिंतन कहेंगे। दोनों याद रखने हैं आपको। ये 30 प्रश्न है, आपसे कितने प्रश्न हल हुए आप हमें जरूर बताएं। साथ में वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज पर हमें फॉलो करें और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें। धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।